हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं मुकेश आपका स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel technical Sokil में। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को एक इन्वर्टर बनाना बताऊंगा। जी हाँ दोस्तों, एक बहुत ही आसान इन्वर्टर और अच्छा इन्वर्टर है। ये इन्वर्टर करीबन अस्सी नब्बे वाट का होगा। तो चलिए दोस्तों, इसको बनाने के लिए सब सबसे पहले हमारे पास एक रिले होनी चाहिए, जो कि मैंने बारह वोल्ट की रिले ली है एक। इसके अलावा एक ट्रांसफार्मर बारह वोल्ट का, इस प्रकार से बिल्कुल आसान है इसे बनाना। और इन दोनों के अलावा हम ले लेंगे एक, ये आपने देखा होगा कहीं ना कहीं, और नहीं देखा तो मैं आप लोगों को याद दिला दूँ दोस्तों, ये सीलिंग फ़ैन में लगता है थ्री पॉइंट पंद्रह माइक्रोफैराड और चार सौ चालीस वोल्ट, ठीक है। और ये किसी भी इलेक्ट्रॉनिक शॉप पे मिल जाएगा आपको, या कोई पुराना ख़राब पड़ा हुआ हो फ़ैन का तो वो भी आप यूज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं इसको बनाना। सबसे पहले बिल्कुल नॉर्मल है दोस्तों, हम ये जो आप देख रहे हैं कैपेस ये जो ट्रांसफार्मर है, यहाँ पे इस साइड में आप देख रहे होंगे ये बारह वोल्ट है और इस तरफ एसी के वायर है। जैसे कि हम ये जो ट्रांसफार्मर है ये स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर है। तो आपको मैं बता दूं, जैसा कि हम इसको यूज में लेते हैं तो ये जो वायर है यहाँ पे एसी के दो सौ बीस वोल्ट के, और इधर जो आउटपुट आता है वो बारह वोल्ट आता है। लेकिन हम इसको बिल्कुल उल्टा यूज में लेंगे, ये बारह वोल्ट हम इनपुट में लेंगे और आउटपुट में हमें यहाँ से चाहिए वोल्टेज, ठीक है। इससे पहले मैं आपको एक छोटी सी जानकारी दे देता हूँ दोस्तों रिले के बारे में। रिले में आप यहाँ पे देख रहे होंगे कि इसमें फाइव लेग्स है, तो ये फाइव लेग्स किस प्रकार से काम में आती है मैं आपको एक जानकारी देता हूँ। जब भी नया वीडियो बनाता हूँ इसके रिगार्डिंग तो उससे क्या है कि आपको थोड़ा सा जानकारी मिल जाएगी, आपको वापस से मेरे पुराने वीडियो में जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और तो क्या, तो चलिए आपको बता देता हूँ। जैसे ये रिले है, इसमें आप देख रहे होंगे कि ये बीच वाला जो पॉइंट है यहाँ मूवेबल कॉन्टैक्ट एलिमेंट है, और ये वाला एन सी और एन ओ यहाँ पे आप देख रहे होंगे। एन सी का मतलब हो गया नॉर्मली क्लोज और एन ओ का मतलब हो गया नॉर्मली ओपन। ये और ये वाला जो पॉइंट है वो इसके इन दोनों के बीच में कोयल लगी हुई है, ये कोयल टर्मिनल कहलाता है। तो और जो ये मूवेबल कॉन्टैक्ट एलिमेंट है यहाँ पे आप देख सकते हैं ये इस प्रकार से काम करता है। ये कोयल हो गई, ये और ये वाला जो आप देख रहे हो पॉइंट, और ये जो बीच वाला यहाँ पे आप देख रहे हो मैंने इसको इसमें यहाँ पे लिया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जब बैटरी नहीं लगाते तो नॉर्मली क्लोज पे, और जैसे बैटरी लगाते हैं तो ये नॉर्मली ओपन पे आ जाता है। तो ये रिले का एक तरह से स्विच का रूप है। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था, जो कोयल का एक लेग ये रिले की इस लेग पे जो कि एक कोयल से जुड़ी हुई है, ये दोनों लेग्स आपस में, ये वाली और ये वाली, ये वाली और ये वाली, तो इन दोनों को इनमें से मैं इस वाले पॉइंट पे ये वायर जोड़ रहा हूँ।
ठीक है। और जो दूसरा वाला वायर है ये मैं नॉर्मली ओपन पे जोड़ूंगा यहाँ। अभी हम ये दो ये जो दोनों पॉइंट है, जैसे कि ये कोयल यहाँ पे आ रखी है, तो हम इस पॉइंट से और इस पॉइंट, ये जो एन सी नॉर्मली क्लोज से और यहाँ तक हम एक जंपर, जंपर का मतलब ये होता है दोस्तों, कई बार मेरे कई दोस्त मुझे कि सर ये जंपर क्या होता है, तो आज मैं इस वीडियो में आप लोगों को बता दूँ, जंपर का मतलब होता है एक पतले वायर का टुकड़ा, ठीक है। तो जैसे ये वायर है, ठीक है, इससे भी पतला ले सकते हैं, लेकिन मैं यही लूँगा अभी। तो इसको मैं लगा देता हूँ इन दोनों के बीच में। यहाँ पे ये देखिए दोस्तों, मैंने इस प्रकार से लगा दिया है। अब ये जो कंडेंसर है, कई लोग Capacitor भी बोलते हैं इसको, वैसे दोनों एक ही होते हैं, Capacitor और कंडेंसर। वैसे इस पर Capacitor ही लिखा हुआ है तो आप Capacitor बोल सकते हैं। इसको हम, इसमें कोई प्लस माइनस नहीं होता, बिल्कुल नॉर्मली आप लगा सकते हैं किधर से भी। मैं एक एक चीज़ आपको इसलिए बताता हूँ दोस्तों ताकि हर उस व्यक्ति को समझ में आ जाए जो बिल्कुल नया है इस लाइन में। तो हमने एक पॉइंट ये कोयल के उस पर जोड़ दिया है, एक पॉइंट हमने इस पॉइंट पे जोड़ दिया है, और दूसरा वाला हमने, आप ये देख सकते हैं जो मूवेबल कॉन्टेक्ट वाला बीच वाली ले गए उस पर जोड़ दिया है, ठीक है। ये देखिए आप, अभी मैं आपको पूरा बताऊंगा कैमरे को ऊपर लेके। और अब जो है एक छोटा सा कुछ और जोड़ना है वायर, ये दो वायर के टुकड़े हैं, इनको जोड़ना है ताकि जो बैटरी है, हम इसमें बारह वोल्ट की बैटरी लगाएंगे, है ना। उसको लगाने के लिए यहाँ पे मैंने ये दो वायर के टुकड़े जोड़े हैं ताकि इस पर हम अलग से बैटरी लगा देंगे। तो यहाँ पे मैंने माइनस वाला वायर जोड़ दिया और यहाँ पे प्लस वाला, ठीक है। ये दोनों वायर मैंने इस प्रकार से जोड़ दिए हैं। आप अच्छी तरीके से देख लीजिए दोस्तों। ये देखिए जो ट्रांसफार्मर का वायर है वो यहाँ लग गया है, और जो ये कंडेंसर है इसके दोनों वायर यहाँ लग गए हैं। इन दोनों बीच के बीच में एक जंपर का वायर का टुकड़ा लगा हुआ है। ये बैटरी के प्लस और ये माइनस है, और कुछ भी नहीं है इसमें। अब आप यहाँ पे ये देखिए, मैं आपको ये भी बता देता हूँ, एक मिनट में थोड़ा सा ऊपर ले लूँ कैमरे को।
दोस्तों ये सब करने के बाद में अब हम इस प्रकार से होल्डर लेंगे एक, है ना, और इसको जो ये जो ट्रांसफार्मर का यहाँ पे जो दो सौ बीस वोल्ट ए सी वाला आउटपुट है यहाँ पे लगा देंगे, क्योंकि फ़िलहाल यही आउटपुट रहेगा, क्योंकि हमने ट्रांसफार्मर को उल्टा लगाया है। ठीक है, अब जो ये बैटरी है, ये देखिए मैं ये वाली बैटरी ले रहा हूँ इसमें, है ना, और आप भी ऐसी बैटरी भी ले सकते हैं और कोई दूसरी बैटरी भी ले सकते हैं। अब कई मेरे दोस्त मुझसे ये भी पूछेंगे कि सर ये जो बैटरी है इसको चार्ज कैसे करेंगे। तो दोस्तों मैं आपको ये बता दूं कि चार्ज करने के लिए भी मैंने कई प्रकार की आपको सर्किट डिज़ाइन बताए हैं। ये देखिए मैंने एक बार ऐसा भी बनाया था वीडियो, इससे भी हम बैटरी चार्ज कर सकते हैं। इसके अलावा भी और भी मैंने कई प्रकार के वीडियो बनाए थे चार्ज बैटरी चार्ज करने के लिए। और दूसरी चीज़ ये है कि बैटरी ऑटोमेटिकली डिस किस प्रकार से डिस्कनेक्ट हो जाए, जैसे बैटरी फुल चार्ज हो जाए, इसका भी मैंने वीडियो बनाया था। तो वो आप इस सर्किट में यूज करके और इजीली बैटरी चार्ज भी कर सकते हैं और फुल चार्ज होने पे बैटरी डिस्कनेक्ट भी हो जाएगी। तो उसके लिए इतनी बड़ी बात नहीं है, क्योंकि अगर मैं इस वीडियो में बताऊंगा तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। और फिर भी अगर आप लोग मेरे को बताएंगे कमेंट करके तो मैं उसमें आप लोगों को बता दूंगा कि पूरा वीडियो बना के भी आप लोगों को बता दूंगा, थोड़ा सा लंबा बनेगा वीडियो। तो दोस्तों मेरे इस वीडियो को अगर आपको अच्छा लग रहा है तो आप इसे लाइक भी कर देना और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, और साथ में बेल आइकन पे भी क्लिक कर देना, जिससे जब भी मैं नए नए वीडियो बनाता रहूँगा तो उसका नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहेगा। तो फिलहाल दोस्तों मैं यहाँ पे आप देख रहे हैं यहाँ माइनस बैटरी का माइनस जोड़ा हूँ और यहाँ पे प्लस जोड़ूंगा। इससे पहले मैं यहाँ पे आपको एक बल्ब लगा के बता देता हूँ। ये देखिए ये मैंने बल्ब लगा दिया है, आप देख सकते हैं बिल्कुल इसके नीचे कुछ भी नहीं है दोस्तों, ये देख लीजिए आप। और आप देख सकते हैं पूरा, है ना, सारी चीज़ें ऐसे की ऐसे है। ओके, अब इसको मैं कनेक्ट करूँगा यहाँ पे, है ना, एक बार थोड़ा सा अंधेरा कर देता हूँ। तो दोस्तों ये जो रिले है इस प्रकार से आवाज़ करेगा, तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। ये ऐसे आवाज़ करते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है, ये आराम से चलेगा, कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है। आवाज़ करते हैं, करने दो। अब आपको मैं इसी पे ये दूसरा बल्ब लगा के बताऊंगा। ये देखिए कुछ भी नहीं है ना। अब ये वाला बल्ब आप देख सकते हैं मैंने यहाँ लगा दिया है। ठीक है दोस्तों, अब आपको मैं एक दूसरा बल्ब भी लगा के बताऊंगा, लेकिन उससे पहले एक चीज़ और करते हैं, यानी मैं आप लोगों को ये वाला भी बल्ब लगा के बताऊंगा, लेकिन इसमें क्या होगा कि थोड़ा सा कम वाटेज रह जाएंगे इधर। तो हम इस प्रकार के जो है ये कंडेंसर, ये जो Capacitor है ये और जोड़ लेंगे। जैसे फ़िलहाल ये चार माइक्रोफेरेड का है और ऐसे और जोड़ सकते हैं इसमें। तो ये जैसे हम इसके समानांतर जोड़ना है, जैसे ये हमने अभी ये लगाया है ना, यहीं पे जोड़ेंगे इसको, उससे क्या ये बल्ब भी जल जाएगा ये वाला। इस पर इससे बड़े भी जल सक जल जाएंगे साठ वाट तक। अब मेरे पास फिलहाल साठ वाट का है नहीं, तो चलिए मैं इसको एक बार आपको लगा के बता ही देता हूँ। तो ये देख देख सकते हैं दोस्तों, ये मैंने ऐसे ही लगा दिया है, जैसे ये वाला Capacitor लगा हुआ था उसके समानांतर ही मैंने ये दोनों भी लगा दिए हैं। आप देख सकते हैं बिल्कुल, है ना। इसको और इसको इस प्रकार से लगा दिया। ठीक है दोस्तों, अब मैं इसको आपको चला के बताता हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हैं बिल्कुल, और मैं इसको चलाना है तो वही सेम ये प्लस वाला पॉइंट यहाँ पे और ये माइनस वाला यहाँ पे। आप देख सकते हैं दोस्तों, जैसे ही हमने ये तीन Capacitor लगाए, चार चार माइक्रोफेरेड के दो और एक तीन पॉइंट पंद्रह माइक्रोफेरेड का, तो ये वाला बल्ब भी जल चुका है। ऐसे करके आप साठ वाट या फिर जैसे इनकी संख्या और बढ़ाते जाएंगे तो और ज़्यादा वाट आप ले सकते हैं, सौ वाट तक भी ले सकते हैं और उससे ज़्यादा भी ले सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो इस प्रकार से ये इन्वर्टर आप देख सकते हैं, बिल्कुल ईजी है इसको बनाना, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बहुत ही अच्छा ये प्रोजेक्ट है। आप देख सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ ईजीली काम कर रहा है ये, है ना दोस्तों। मैं आपको इतनी देर इसलिए बता रहा हूँ कि कई मेरे दोस्त पूछते हैं कि सर आपने लगाते ही हटा लिया। आप देख सकते हैं दोस्तों, बिल्कुल आराम से चालू है, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें, बिल्कुल अच्छा वर्किंग कर रहा है ये। ये देखो, ये वाइब्रेट हो रहा है, गर्म नहीं हो रहा, वाइब्रेट हो रहा है। हल्का फुल्का गर्म तो होता है, ये इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम है, तो जब तक गर्म नहीं होंगे तो काम कैसे करेंगे। ऐसा भी नहीं कि जल ही गया हो, वो तो एक अलग चीज़ हो गई।
ठीक है दोस्तों, तो आशा करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। तो प्लीज़ आप इसे लाइक करें और अपने सारे दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए जिनके ये ऐसी यूज़फुल चीज़ काम में आने वाली है उन सबको, जिससे उनको भी इस, इस बारे में नॉलेज हो, और उनको भी बताइए मेरे इस चैनल के बारे में, ताकि वो भी ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन बटन को भी दबाना, जिससे जब भी मैं नया वीडियो बनाऊंगा तो उसका नोटिफिकेशन यानी मैसेज आप लोगों को मिलता रहेगा। वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching. धन्यवाद दोस्तों।